नमस्कार किसान भाइयों, राम राम। आज बहुत ही जरूरी अपडेट आप सबके लिए है, वो यह है कि अगर आपकी pradhanmantri kisan nidhi yojna की 13वीं किश्त अगर नहीं आई है तो आपके लिए बहुत जरूरी है। इस नए वर्ष 2023 में बहुत सारे चेंज सरकार की तरफ से किए गए हैं और मीडिया रिपोर्ट्स ये बताती है कि कई ऐसे राज्य हैं जहां पर ऐसे किसानों को भी लगातार इस निधि से किस्तें उनके खातों में जाती रही जो इस दुनिया में भी नहीं थे, या फिर कुछ ऐसे हजारों किसान शामिल हुए हैं उस रिपोर्ट में जिनके पास कोई जमीन नहीं है, बल्कि उनको इसका लाभ सीधे तौर पर मिलता रहा। इसके लिए सरकार ने अब इसमें काफी टफ जो वर्क किया है, आपको हर उस चरण को पूरा करने के बाद ही आपको 13वीं किस्त मिल सकती है। और अगर आपने वो काम नहीं किया है तो आपका खाता आपके किसी काम का नहीं है, आपको वह किस्त नहीं मिलेगी। इसलिए जरूरी है कि 13वीं किस्त आपको मिल जाए। उसके लिए सबसे जरूरी है कि 12 किस्त किसानों के खाते में पहले जा चुकी है, 13वीं किस्त आने का किसान अभी इंतजार कर रहे हैं। इसके लिए आप खुद भी अपने मोबाइल के जरिए या फिर अपने csc center पर जाकर अपना खाता चेक आप करवा सकते हैं। काफी किसानों को इस बात का डर है कि कहीं 12वीं किस्त की तरह 13वीं किस्त भी अटक जाए। इसके लिए किसान एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के अधिकारी या फिर ऑनलाइन कृषि सेंटर से ही जानकारी ले रहे हैं। हालांकि केंद्र सरकार ने भी किस्त जारी करने से बेहद एहतियात बरत रखी है। इस बार उम्मीद जताई जा रही है कि अपात्रों के खाते में पैसा जाना मुश्किल है, यानी कि अगर आप उसकी एलिजिबिलिटी पूरी नहीं करते हैं तो आपके खाते में वो पैसा नहीं आएगा। केंद्र सरकार ने पीएम किसान सम्मान निधि, जो इसका पूरा नाम है, किसानों के लिए एक बात स्पष्ट कर दी है कि यदि कृषि डॉक्यूमेंट, आधार कार्ड वेरिफिकेशन व अन्य दस्तावेजों के अपडेशन के बावजूद भी ई kyc नहीं हुई, तब भी किसान योजना के लाभ पात्र किसान भी अपात्र हो जाएंगे, उन्हें किसी भी सूरत में योजना का लाभ नहीं मिलेगा। इसलिए केंद्र सरकार के अधिकारियों का कहना है कि आपको ई जो कि kyc, आधार अपडेशन, भूलेख वेरिफिकेशन होना बहुत जरूरी है। यदि केंद्र सरकार के निर्देशानुसार अपडेशन में कोई खामी रह गई तो उसे पूरा करना होगा, तभी आपको 13वीं किस्त मिलेगी। और ये फर्जीवाड़ा यूपी के अंदर फर्रुखाबाद में हुआ है सबसे ज्यादा, जहां पर ऐसे किसान सामने, मैंने जैसे शुरू में बताया कि वो इस दुनिया में नहीं है या फिर उनके पास कोई जमीन नहीं थी, फिर भी वो किस्त ले रहे थे। और कृषि विभाग ने ऐसे किसानों से करीब 5-6 करोड़ रुपए की रिकवरी भी की जाएगी। इसी कड़ी में स्तर से जिले के 2 लाख से अधिक किसानों का वेरिफिकेशन करवाया गया है। और दूसरी बात है कि 2 करोड़ ऐसे किसान हैं जिनके खातों में 12वीं किस्त नहीं मिली है। हालांकि उनमें से कई किसानों की ई kyc नहीं हुई थी, जिस वजह से उनको इसका मतलब सामना करना पड़ा। केंद्र सरकार की काफी शिकायतें मिली सरकार को और लाखों अपात्रों के खाते में किसान सम्मान निधि पहुंच रही है और केंद्र सरकार ने अपात्रों को लिस्ट से बाहर करने के लिए ये एक तरीके का सफाई अभियान चलाया है। इसलिए किसान भाइयों, आपको डरने घबराने की आवश्यकता नहीं है, आपका खाता बंद नहीं होगा, आप इस इससे दूर नहीं रह सकते, आपको इसका लाभ मिलेगा। लेकिन आपको जरूरी है कि आपको किसान सम्मान निधि पाने के लिए ई kyc करवाना बहुत जरूरी है। केंद्र सरकार के अधिकारियों ने साफ किया है कि 13वीं किस्त जो कि कभी भी आ सकती है, प्रधानमंत्री सीधे डालेंगे इसको, इसके लिए आपको ई kyc है, वो land verification, Aadhaar card update समेत अनेक डॉक्यूमेंट्स का अपडेशन है, तभी आपको 13वीं किस्त मिल पाएगी। मैं उम्मीद करता हूं आप अपने, अगर आपको मोबाइल आता है और बेहतर है कि आप csc center पर जाएं तो आपकी कोई सिरदर्दी नहीं रहेगी। आपको अपना आधार कार्ड साथ लेकर जाना है, आपको फैमिली आईडी भी आपकी याद होनी चाहिए, कुछ ओटीपी, जिस मोबाइल पर ओटीपी आएगा वो मोबाइल भी आप साथ लेकर जाइएगा, किसान का जिस जिस किसान को मिल रही है ये डॉक्यूमेंट और ये मोबाइल अपना साथ लेकर जाइए और अपना ई kyc करवाइए। बहुत बहुत शुक्रिया।